मैं सरसे पहले दिल्ली के लोकप्रिय मुख्यमंत्री, आमादमी पार्टी के नेता, मेरे गुरू अर्विन केजरीवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ, जिनों ने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझे भरोसा किया। ये सिर्वाम आदमी पार्टी में हो सकता है, अर्विन केजरीवाल जी के नेत्रित्व में हो सकता है, कि एक फर्स टाइम पॉलिटिशन एक राज्य की मुख्यमंत्री बना, मैं एक सामान्य परिवार से आती हूँ, शायद किसी और पार्टी में होती, तो चुनाव की टिकिट भी नहीं मिलती, लेकिन अर्विन केजरीवाल जी ने मुझे भरोसा किया, मुझे विधायक बनाया, मुझे मंत्री बनाया, और आज मुख्यमंत्री बनने की जिम्मेदारी भी है, मैं खुश हूँ कि अर्विन केजरीवाल जी ने मुझे इतना भरोसा किया है, लेकिन जितन सुखाज मेरे मन में है आज उससे बहुत जादा दुख भी मेरे मन में है दुख इसलिए कि दिल्ली के लोकप्रिय मुख्यमंत्री मेरे बड़े भाई अर्विन केजरीवाल जी आज इस्तीफा दे रहे हैं मैं आज ये जरूर कहना चाहती हूं आम आदमी पार्टी के सभी वि केजरीवाल है भारतिय जनता पार्टी ने पिछले दो साल से अर्विन केजरीवाल जी को परिशान करने की उनके खिलाव शड्यंत रचने की कोई कसर नहीं छोड़े एक ऐसा आदमी जो अपनी आयारस कमिशनर की नौकरी ठुकरा सकता था एक ऐसा आदमी जो एक नई पुलिटिकल पार्टी से पहली बार चनाल लड़के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकता था ऐसे आदमी पर ऐसे इमानदार आदमी पर भारतिय जनता पार्टी ने भरष्टाचार के आरोप लगा जूटे केस किये फरजी केस किये अपनी एजनसीज एडी को सी बी आ कोट ने उन्हें जमानत दी और सुप्रीम कोट ने सिर्व उनको जमानत नहीं दी सुप्रीम कोट ने केंदर सरकार के मुँपे तमाचा मारा उनकी एजनसीज केंदर सरकार की एजनसीज एक किंज्रे में पैद कैद तोते की तरह हैं और अर्विंद केजरिवाल जी की मुझ्य मंतुरी होता, कोई और नेता होता, really, तो वो दो मिनट सोचता मुखह मंतुरी कि कुरसी बेठने के बारे, लेकिन अर्विन केजरिवार जी ने वह किया… जो आज तक इस देश का इतिहास सो छोड़िए, किसी नेता ने ना किया हूँू। उन्हों कि मेरे लिए सिर्ष सुप्रीम कोड़ का फैसला काफी नहीं मैं जन्ता की अदालत में चाहऊंगा जब दिलॆ की जन्ता मुझे कहेगी कि हम तुम्हें मुख्यमंतरी के रूप में देखना चाते हैं जब दिल्ली की जन्ता कहेगी कि तुम इमानदार हो तब मैं मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठोंगे मुझे नहीं लगता कि हमें लोक्तंत्र के इतिहास में ऐसा कोई त्याग का उधारन मिलेगा जो आज अर्विन केज्रिवाल जी ने देश के सामने रखा दिल्ली भर में लोग बहुत दुखी अर्विन केज्रिवाल जी के स्टीफे से कर शाम मुझे एक बुजर्ग महिला मिली जब उन्हें खबर मिली थी कि अर्विन केज्रिवाल जी ने स्टीफा दे दिया है वो रोने लग गई उन्होंने कहा कि वो मेरे बेटे की तरह हैं उसको इतना परेशान किया है उसको इतना परेशान किया उसके जूटे केस लगाए और वुजर्ग महिला ने कहा कि मैं घर घर जाओंगी मैं घर घर जाके लोगों को कहूंगी कि मुझे अपने बेटे को ही मुख्यमंतरी बनाना है तो आज सभी दिल्ली वाले ये प्रण ले रहे हैं सभी दिल्ली वाले इतने गुसा हैं भारतिये जंता पाटी के शड्यांतर से नाराज हैं और अपने बेटे अपने भाई अर्विंद केजरी वाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंतरी देखना चाहते हैं क्यों देखना चाहते हैं दिल्ली वाले अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से मुख्यमंतरी क्योंकि उन्हें पता है कि अर्विंद केजरीवाल ही ऐसे इमानदार मुख्यमंतरी हैं जिनकी वज़े से उन्हें फ्री बिजली मिलने उन्हें पता है कि अगर अर्विंद केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ती मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनको फ्री बिजली मिलनी बंद हो जाएगी उन्हें पता है कि अर्विंद केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ती अगर मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनके बच्चों के सरकारी स्कूल बदहाल हो जाएंगे उनको पता है कि अर्विन केजरीवाल जैसे इमानदार विक्ती अगर मुख्यमंत्री नहीं रहे तो जो हस्पतालों में, सरकारी हस्पतालों में अच्छा इलाज मिलता है, मुख्य दवाईयां मिलती है वो बंद हो जाएंगी उन्हें पता है कि अगर अर्विन केजरीवाल जी मुख्यमंतरी नहीं रहे तो मुखला क्लिनिक बंध हो जाएगी अर्विन केजरीवाल मुख्य मंत्री नहीं रहे तो दिल्ली में महिलाओं की फ्री बस यात्रा बंद हो जाएगी, बुजर्गों की तीर यात्रा बंद हो जाएगी, क्योंकि उन्होंने देखा है कि भारतिय जन्ता पार्टी की 22 राज्यों में सरकार है, किसी एक राज्य में अधि वो फ्री बिजली, अच्छे स्कूल, अच्छे हस्पताल, महला, क्लिनिक फ्री बस यात्रा नहीं दे पाते हैं, और एक इमानदार अर्विन केजरीवाल है, जो दिल्ली के लोगों को इतना कुछ देता है, तो दिल्ली के लोग, आमादनी पार्टी के विधायक, और म अगले कुछ महीनों तक, चुनाव तक मुख्यमंत्री होने की नाते, अब एक ही उद्देश से काम करेंगे, कि हमें अर्विन केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाना है, जब तक मैं इस बड़ी जिम्मेदारी को संभाल रही हूँ, मेरा एक ही मकसद र रोकने की कोशिश करेंगे, मुझे पता है वो दिल्ली वालों के हस्पताल में दवाईयां रोकने की कोशिश करेंगे, मुझे पता है वो महला कीनिक बंद करने की कोशिश करेंगे, मुझे पता है वो सरकारी स्कूलों को खराब करने की कोशिश करेंगे, तो अगले कुछ मह तक जब तक ये जिम्मेदारी मेरे पास है, मैं दिल्ली की लोगों की रक्षा करने की कोशिश करूँगी और अर्वन केज रिवाल जी के मार्क दर्शन में दिल्ली की सरकार चलाओगी।